इस इंपॉसिबल ऐसा कुछ नहीं हुआ इसा तबली अर जब भूले चुछे तो उननों को था साल 2020 में दुनिया में महमारी ने कुछ ऐसे दस्तक दी थी कि हर कोई सक्ते में था कि ये क्या आया है ये कहां से आया है इससे कैसे निजात मिलेगी इससे कैसे पीछे छुटेगा किसी को एक बार किसी को दो बार तो किसी को तीन तीन चार चार बार भी इस महमारी ने अपनी चपेट में लिया किसी किसी के तो जीवन दीला ही समाप्त करती कितने घर उजार दिये, कितने बच्चों को अनात कर दिया कितने बूढ़े बुज़ुर्गों को बे सहारा बना दिया ऐसी विपदाए कि हर किसी के मन में खौफ बैठा दिया और उसके बाद अब चली भी गई है तो अपने आफ्टर कोविड एफेक्ट्स छोड़ गई है ऐसे कि यंग यंग लोगों को हार्ट की बिमारी हो रही है नजाने कितने यंग्स्टेस की तो कोविड के बाद हार्ट अटाक से ही मौत हो गई यूपी के गाज़ेबाद से ही ऐसा ही मामला सामने आया जब एक 35 साल के जिम ट्रेनर की हार्ट अटाक से मौत हो गई वो कुरसी पर बैठा हुआ था अचानक से अटाक आया और बैठे बैठे ही मौत हो गई कुछ देर बाद वहां मौजूद लोग उन्हें अस्पताल ले गए लेकिन तब तक उनकी जान निकल चुकी थी इस पूरी घटना की CCTV फोटेज भी सामने आयी है साहिबाबाद इलागी के शालिमार गार्डन में 35 साल के आदल जिम ट्रेनर थे पिछले दिनों ही उन्होंने शालिमार गार्डन में प्रॉपटी डीलिंग का ओफिस भी खोला था 16 अक्टूबर के शाम को करीब 7 बजे आदल इसी ओफिस में अपनी कुरसी पर बैठे हुए थे और अचानक से उनको अटाक पड़ गया वो कुरसी के पीछे की तरफ लुड़क गए अब इस पर बीजेपी सांसर गरुन गांधी ने ध्याना करशित करवाया है उन्होंने सोशल मीडिया की माध्यम से इस विशे पर शोध करने की मांग की है गरुन गांधी ने लिखा है वियायाम क्या और कितना हो इस पर भी एडवाईजरी जारी करनी होगी 69 साल के कोमीडियन राजु शिवास्तो को भी 10 अगस्त को वकाउट करते हुए इसी तरह से तो हार्ट अटेक आया था ट्रेड मिल पर चलते समय उनकी चेस्ट में पेन हुआ था और वो नीचे गिर गए थे इसके तुरंट बाद राजु को अस्पताल में भरती कराया गया था जिन्दगी और मौत के बीच हालंकि उन्होंने संगर्ष बहुत किया उसके बाद भी वो बच नहीं सके बिसिंफेक्शन हुआ उनके हाठ की बंपिंग केपासिटी कम हुई ऐसे लोगों को हाठ अटाक का खत्रा पढ़ जाता है अब बीजेपी साइंसे दरुन गांधी ने भी ये मुद्दा उठा दिया है झाल